तो जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ 1G, 2G, 3G ethanol plants के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं 1G ethanol plant की। तो guys, in the case of 1G ethanol plant, हम ethanol बना रहे हैं with the help of the first generation biofuels. First generation biofuels जिसमें कि sugar cane, paddy crop, food grains, cereals, maize, ये सब कुछ आता है। 1G ethanol plants India में सबसे ज्यादा है और ethanol 1G ethanol plant से ही इस समय बनाया जा रहा है और उसमें भी शुगर केन और पैडी क्रॉप्स के 1G ethanol plant सबसे ज्यादा है। Problem with the 1G ethanol plant is, एक तो इरिगेशन वाटर का बहुत बड़ा परसेंटेज यहाँ पर यूज होता है और दूसरा अगर हम फूड क्रॉप्स को ethanol बनाने में यूज करेंगे तो फूड की शॉर्टेज आएगी, फूड चेन डिस्टर्ब होगी और जिससे कि फूड की इन्फ्लेशन भी बढ़ेगी। तो इस समय गवर्नमेंट का ध्यान 1G ethanol plant से निकलकर 2G और 3G की तरफ जा रहा है। बात करते हैं 2G ethanol plant की। 2G ethanol plant एक ऐसा ethanol plant होगा जहां पर हम ethanol बनाएंगे with the help of the non edible crops और द नॉन एडिबल थिंग्स, जैसे कि वीट हस्क, राइस हस्क जिसे पराली बोलते हैं, bamboo, wood chips, bagasse, fruit skin, fruit peeling etcetera. ठीक है, इन सबको वैसे भी हम वेस्ट कर देते हैं। तो इन सबसे ethanol बनाने की जो टेक्निक है, जो टेक्नोलॉजी है, that is 2G ethanol plant. India में 2G ethanol plant ऑलरेडी बन चुका है, अंडर कमीशनिंग है, अभी तक ऑपरेशनल नहीं हुआ है, ethanol इस plant ने नहीं बनाया है, बिकॉज इन सबसे ethanol बनाना एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, बट बहुत जल्दी आपको 2G ethanol plant से ethanol बनता हुआ दिखाई देगा। 3G ethanol plant, 3G ethanol plant के अंदर हम ethanol बनाते हैं with the help of the off gases from the hydrogen generation unit. आप सबने स्टीम रिफॉर्मिंग ऑफ मीथेन पढ़ा होगा। स्टीम रिफॉर्मिंग ऑफ मीथेन के अंदर हम हाइड्रोजन जनरेट करते हैं और हाइड्रोजन जनरेट करने के लिए हम पीएसए का यूज करते हैं और पीएसए में सीओ सीओ टू एड्सॉर्ब हो जाती है और थोड़ी बहुत हाइड्रोजन भी वहां पर एड्सॉर्ब होती है। इसी ऑफ गैसेस को पहले हम रिफॉर्मिंग यूनिट में फायरिंग फर्नेस में यूज करते थे, बट अब इस ऑफ गैसेस को हम यूज करेंगे 3G ethanol plant में in order to make ethanol. तो इन ऑफ गैसेस से ethanol बनाने के लिए हम यूज करेंगे कैटलिस्ट का, जो कि कैटलिस्ट होगा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एल्गी, एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहेंगे जो कि हेल्प करेंगे एक बायो तरीके से, हमारी ग्रीन तरीके से इन ऑफ गैसेस को ethanol में कन्वर्ट करने में। This is known as 3G technology. ये plant हमारे इंडिया में ऑलरेडी आईओसीएल पानीपत में एस्टेब्लिश हो चुका है, ऑपरेशनल हो चुका है और फर्स्ट ऑर्डर भी इसने डिस्पैच कर दिया है।
और इसके अलावा फ्यूचर में आपको 4G ethanol plant भी दिखेंगे, जहां पर हम ethanol बनाएंगे स्पेशली जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप्स के थ्रू, जिन क्रॉप्स को जेनेटिकली चेंज किया गया है और उनका पर्पस ये होगा कि इनसे हमें ethanol बनाना है। इससे ethanol बनाना आसान भी रहेगा, ethanol की ज्यादा यील्ड आएगी, कन्वर्जन आएगी और बेटर और सस्ता ethanol आपको देखने को मिलेगा। So 4G is the technology of the future, but 1G, 2G, 3G are there in the present. So इसी और तरह की और वीडियोस के लिए आप कमेंट कर सकते हो कि किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हो, और मेरी गाइडेंस में GATE और PSU की तैयारी करने के लिए आप Subscribe कर सकते हो Unacademy प्लस में by using my code Ankur zero seven three. All the very best guys.